श्री गुरुवे नमः। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर। तो कल हमने सूर्य का जो है सभी 12 भावों के अनुसार जो है लाल किताब का उपाय जाना। आज हम जानेंगे आज के वीडियो में चंद्रमा का सभी 12 भावों के अनुसार जो है लाल किताब के उपाय एवं टोटके। यानी चंद्रमा आपकी कुंडली में अशुभ हैं और जिस भाव में अशुभ हैं उस भाव के अनुसार आप उपाय करें। अगर उनके सामान्य उपाय कार्य नहीं कर रहे हैं या चंद्रमा कमजोर हैं तो भी आप उपाय कर सकते हैं उस भाव के अनुसार। तो आइए सबसे पहले चंद्रमा का प्रथम भाव देखते हैं। चंद्रमा अगर पहले भाव में है और किसी तरह से अशुभ है या कमजोर है तो इसके लिए क्या उपाय और टोटके करें। गाय का दूध मीठा करके पीपल के पेड़ की जो है जड़ में डालें। गाय का दूध उसमें थोड़ा शक्कर मिला लें या कुछ मीठा मिला लें और उसको पीपल के पेड़ की जड़ में डालें। एक टोटका है। इसके अलावा बारिश के पानी को संभाल कर रखें तथा उसको पूर्णिमा को अपना जो भी घर जहां आप रह रहे हों उसमें नए घर में उसको छिड़कें तो इससे भी चंद्रमा का पहला भाव जो है शुभ होता है। इसके अलावा चांदी की कटोरी में खीर खाएं अथवा चांदी की कटोरी में मीठा दही भी खाएं तो भी चंद्रमा पहले भाव में शुभ होता है। जातक को घर में गाय तो पालनी चाहिए लेकिन दूध नहीं बेचना चाहिए। यानी चंद्रमा अगर प्रथम भाव में है तो दूध बेचे नहीं, उसको दान दे सकते हैं मंदिर में या किसी को भी। अब ऐसे व्यक्ति को मंगल की वस्तुएं दान करना चाहिए अगर चंद्रमा प्रथम भाव में है और अशुभ है। अब देखते हैं कि चंद्रमा अगर दूसरे भाव में है और किसी तरह से अशुभ या कमजोर हैं तो इसके लिए कन्याओं को खीर खिलाएं तथा हरे रंग का उनको वस्त्र दान में दें। इसके अलावा घर में बरगद के वृक्ष की शाखा बांध कर रखें, यानी बरगद के वृक्ष की एक शाखा तोड़ लाएं और उसको घर में कहीं बांध दें। इसके अलावा जो वस्तुएं चंद्रमा से संबंधित होती हैं जैसे दूध है, सफ़ेद चावल है, चांदी है इत्यादि है, उनका जो है आपको दान करना चाहिए तो भी चंद्रमा दूसरे भाव में शुभ होता है। चंद्र से संबंधित वस्तु जो है घर में स्थापित करने से मन को शांति मिलेगी। अगर द्वितीय भाव में किसी तरह से चंद्रमा अशुभ है और मन में अशांति रहती है तो। इसके अलावा अपने घर के दरवाजे के दाहिनी ओर जो है चांदी का पत्थर या उसका कोई टुकड़ा बांधें तो भी शुभ होता है चंद्रमा। इसके अलावा चांदी के बर्तन में खीर रखकर उसको या तो सफ़ेद गाय को खिलाएं या फिर किसी ब्राह्मण के पुत्र को खिलाएं तो भी चंद्रमा दूसरे भाव में जो है आपके अनुकूल होगा। अब अगर चंद्रमा तीसरे भाव में है तो क्या उपाय करें। लड़की के जन्म पर, यानी आपके परिवार या आसपास कहीं भी लड़की का जन्म होता है तो चंद्र से संबंधित वस्तुओं का दान करें, चंद्रमा तीसरे भाव में शुभ होगा। इसके अलावा चांदनी रात में दूध से सिर अपना धोएं तो भी ये टोटका काम करता है। इसके अलावा बूढ़ी स्त्री को सफ़ेद वस्त्र का दान करें तो तीसरे भाव का चंद्रमा शुभ होगा।
इसके अलावा ससुराल से चांदी से संबंधित वस्तुएं जो होती हैं, जैसे कि चावल है, दूध है या उससे बनी जो सामग्रियां हैं या जो सफ़ेद रंग की वस्तुएं होती हैं, ये सब अगर दान के रूप में आप लेते हैं तो ये शुभ होता है। ऐसे व्यक्ति को प्रतिदिन पूजा अर्चना करने के लिए मंदिर में जाकर प्रसाद चढ़ाना चाहिए अगर चंद्रमा तीसरे भाव में है। अब देखते हैं चंद्रमा अगर चतुर्थ भाव यानी कि अपने कारक भाव में है और किसी कारणवश अशुभ है या कमजोर है तो ऐसे व्यक्ति को भगवान शिव की उपासना करने से लाभ होता है। इसके अलावा जातक दूध का दान करे तो भी लाभ होता है। रात में सोते समय दूध का सेवन कदापि ना करें। ये उपाय एक तरह से सभी के लिए है जिनका भी चंद्रमा किसी भी भाव में अशुभ होता है तो उनको रात में सोते समय जो है दूध पीना अवॉइड करना चाहिए, नहीं तो वो नुकसान करेगा फायदे की जगह। इसके अलावा पीपल के पेड़ की जड़ में प्रतिदिन दूध डालें। अपने ससुराल से चंद्र से संबंधित वस्तुएं प्राप्त करने से चंद्रमा का जो अशुभ फल होता है, चौथे भाव में अगर है कोई अशुभ फल तो वो समाप्त हो जाता है। चंद्रमा अगर पांचवें भाव में है और अशुभ है तो सोमवार के दिन सफ़ेद कपड़े में चावल और उसमें चीनी रखकर उसमें सफ़ेद रंग के दो फूल रखें और उस कपड़े को जो है पानी में कहीं बहा दें, यानी गांठ बांधकर एक गट्ठर बना के छोटा सा। इसके अलावा सोमवार का उपवास रखें तथा सफ़ेद वस्तुएं जो हैं वो पानी में बहाएं तो भी चंद्रमा पांचवें भाव में शुभ होगा। चंद्र से संबंधित कोई भी कार्य करने से पहले अपना मुंह मीठा अवश्य कर लें अगर चंद्र पांचवें भाव में है। और इसके अलावा ऐसे व्यक्ति को अपने मन में किसी के लिए भी बुरा विचार नहीं करना चाहिए, नहीं तो स्वयं उसको कष्ट उठाना पड़ता है अगर चंद्रमा पांचवें भाव में रहता है। अब चंद्रमा छठे भाव में जो कि बेहद अशुभ माना जाता है, तो इसके लिए क्या करें, एक टोटका करें तो जरूर चंद्रमा अनुकूल होंगे। मिट्टी के बर्तन में पहले दही डालें, फिर उसमें चीनी मिलाकर उस बर्तन को चांदनी रात में खुली छत पर रखें। प्रातः होने पर उसको पक्षियों को खिला दें। तो इस टोटके से चंद्रमा जो छठे भाव में बेहद अशुभ होता है उसका अशुभता जो है कम हो जाती है। कबूतर अथवा खरगोश अगर घर में पालते हैं तो चंद्र छठे भाव में अशुभ है तो उसका जो है अशुभता कम होगी और वो शुभ होगा। इसके अलावा चंद्रमा की वस्तुएं घर में स्थापित करें और रात में दूध ना पिएं, नहीं तो विष जैसा कार्य करेगा। इसके अलावा यात्रियों के लिए सुनसान रास्तों पर पीने का पानी अगर प्रबंध कराएं तो भी चंद्रमा का छठे भाव का जो अशुभ फल होता है वो कम होता है। अब अगर चंद्रमा सातवें भाव में है तो इसके लिए एक टोटका कर सकते हैं। अपने घर में एक घड़े में गंगा जल भर कर रखें तथा प्रत्येक रात्रि को उस स्थान पर जहां वो घड़ा रखा हुआ है उस पर आप दीपक जलाएं तो चंद्रमा सातवें भाव में अनुकूल होता है, शुभ होता है।
इसके अलावा अपने विवाह के अवसर पर ससुराल से चंद्र से संबंधित वस्त्र जो हैं आप लें, यानी सफ़ेद रंग के वस्त्र या जो चंद्रमा से संबंधित वस्त्र होते हैं, तो भी चंद्रमा जो है सातवें भाव में शुभ होता है। इसके अलावा अपनी माता का आदर करें, उनका सम्मान करने से स्वयं का आदर सम्मान होगा। जैसा कि जानते हैं कि चंद्रमा माता का भी कारक होता है। अब अगर चंद्रमा जो है आठवें भाव में है, जो कि उसका एक तरह से अशुभ भाव ही माना जाता है, तो शमशान के नल अथवा कुएं से पानी लाकर उसको घर में रखें तो इसके आठवें भाव का जो है अशुभता कम होगी। पानी में चंद्र से संबंधित वस्तुएं बहाएं तो भी लाभ होगा। इसके अलावा गाय की पूजा करें और चांदी की अंगूठी में मोती जड़वाकर अनामिका अंगुली में धारण करें तो लाभ होगा। ऐसे व्यक्ति के लिए दूध का दान करना शुभ होता है अगर चंद्रमा आठवें भाव में होता है, और माता के आशीर्वाद से चंद्र का अशुभ प्रभाव जो है वो कम हो जाता है अगर चंद्रमा आठवें भाव में है। अब अगर चंद्रमा नौवें भाव में है तो ऐसे व्यक्ति को चाहिए कि वह स्नान करने से पहले पानी में गाय का थोड़ा सा कच्चा दूध मिला ले, फिर उस पानी से नहाए और चंद्र से संबंधित वस्तुएं आप ब्राह्मण को दान करें तो भी चंद्रमा नौवें भाव में शुभ होता है। ऐसा व्यक्ति जो है दूध का व्यापार कदापि ना करे, नहीं तो हानि उठाना पड़ेगा अगर चंद्रमा नौवें भाव में है तो। और चंद्र के जो मित्र ग्रह होते हैं जैसे सूर्य इत्यादि हैं, तो उनकी वस्तुएं मंदिर में दान करने से भी चंद्रमा आपके अनुकूल होगा अगर नौवें भाव में है। अब चंद्र अगर 10वें भाव में है तो क्या करें? इसके लिए गुरु व चंद्र की वस्तुएं जो है घर में स्थापित करें। तो गुरु और चंद्रमा की अगर वस्तुएं स्थापित करेंगे तो चंद्रमा अगर 10वें भाव में है तो अनुकूल होते हैं। यदि चंद्र का उपाय करें तो भी लाभ होता है, यानी चंद्रमा के जो सामान्य उपाय है उसमें से आप कुछ कर सकते हैं, या अपने ससुराल से कभी भी धन उधार ना लें, इस चीज़ को ध्यान में रखें अगर चंद्रमा 10वें भाव में यानी कर्म भाव में है। और ज़मीन के नीचे का पानी हमेशा अपने घर में रखें, जैसे कुएं इत्यादि से या नलकूप से जो ज़मीन के नीचे का पानी निकलता है उसको किसी बोतल या घड़े में अपने घर में हमेशा रखें, तो भी चंद्रमा 10वें भाव में अनुकूल होता है। अब अगर चंद्रमा 11वें भाव में है तो बच्चों को दूध से बनी मिठाइयाँ बांटने से अनुकूल होता है। और जातक को चाहिए कि वह पीपल की जड़ पर जो है दीपक जलाएं, यानी पीपल का पेड़ हो उसके जड़ के पास आप एक दीपक जलाएं तो चंद्र जो 11वें भाव में होगा वो शुभ होगा। इसके अलावा जातक को भैरव जी की उपासना करनी चाहिए अगर चंद्र 11वें भाव में है। और व्यक्ति को चंद्र की वस्तुएं भी घर में रखनी चाहिए। अपने माता पिता की सेवा करें, उनसे आशीर्वाद के तौर पर चंद्रमा की वस्तुएं लें तो भी चंद्र 11वें भाव में शुभ हो जाता है। और चंद्र का 12वां भाव है, अगर चंद्र 12वें भाव में अशुभ है, जैसा कि अशुभ माना जाता है, तो ऐसा व्यक्ति पीले फल ना खाए, पीले फल को अवॉइड करे। घर में बारिश का जो पानी होता है उसको थोड़ा बहुत इकट्ठा करके बोतल में पानी भरकर रखे।
बाहर जाने से पहले कुछ मीठा खाकर जाए और पानी पिए, उसके बाद निकले। ऐसा जातक गुरु का उपाय करे या उससे संबंधित वस्तुएं अगर घर में अपने स्थापित करता है तो चंद्रमा का 12वें भाव का जो अशुभ प्रभाव है वो कम हो जाता है। और ऐसे व्यक्ति को एक सावधानी रखना चाहिए कि अपनी परेशानी को किसी के सामने नहीं कहना चाहिए, नहीं तो और ज़्यादा नुकसान होता है। तो ये चंद्रमा का सभी 12 भावों के लिए जो है टोटका उपाय और सावधानियां हैं। कल हम यानी कि नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे कि मंगल का सभी 12 भावों के लिए उपाय और टोटके, साथ ही क्या क्या सावधानियां रखें। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।